मेश व्योवसाई क्षित्र में उच्च दिकारियों के साथ आवश्यक विश्यों पर चर्चा होगी आपके किसी पर्योजना को सरकारी लाग प्राप्त होने की संभावना है ग्रिशव गणेश जी कहते हैं कि आज का दिन मिश्र फलदाई रहेगा व्यापारी अपने व्यापार में धन लगाकर नए कारे का प्रारंब कर सकेंगे और भविश्य के लिए योजना भी बना पाएंगे गणेश जी चेतावनी देते हुए बताते हैं कि गुस्य की भावना आपको हानी पहुँचा सकती है बीमार व्यक्ती नई चिकित्सा या ओपरिशन न कराएं बदनामी न हो इसका ध्यान रखें कर्क समवेदन शीलता और प्रेम की भावनाओं से हरा भरा मन आज विपरित लिंगिये पात्रों की तरफ अधिक आकरशित होगा व्यापारियों को विदेश के साथ के व्यापार में लाब होगा सिंग गणेश जी कहते हैं कि उदासीन वृत्ती और संदेह की भावना आपके मन को बेचैन बनाएंगे दैनिक कारे विलंब से पूरे होंगे परिश्रम तो अधिक करेंगे परन्तु फल कम मिलेगा कन्या आज का दिन चिंता और उद्वेग से परिपूर्ण होगा पेट की गरबड़ी से स्वास्थ खराब होगा विद्यार्चियों की पढ़ाई में अवरोध आएगा अचानक धन खर्च आएगा तुला गणेश जी आज के दिन सावधान रहने की चेतावनी देते हैं विचारों की भरमार आपको मानसिक रूप से स्वस्थ बनाएगी माता और स्त्री वर्ग संबंधी चिंता सताएगी विष्चिक आज आपके लिए लावदाई दिन है ऐसा गणेश जी कहते हैं आज आर्थिक लाब होने के साथ साथ भाग्य में भी लाब होगा इसने ही जनों के साथ संबंधों में प्रेम की अधिकता रहेगी धनू गणेश जी सावधान करते हुए कहते हैं कि परिवार जनों के साथ होने वाली गलत फहमी से बचें वियर्थ में धन खर्च होगा मानसिक उचाट और दुविधा के कारण महत्वपूर निर्ने नहीं ले सकेंगे मकर इश्वर भक्ती और पूजा पाठ से आज के दिन का श्री गनेश कहें परिवार में मंगल कारी वातावरन रहेगा दोस्तों और सगे संबंधियों की तरफ से भेट उपहार मिलने से आनंद अनुभग करेंगे कुम्ब पैसे की लेंदेन या जमानत आपको फसा न दे इसका ध्यान रखने के लिए गनेश जी कहते हैं एक कागरता का अभाव मानसिक अस्वस्ता बढ़ाएगा स्वास्थ के संबंध में प्रश्न खड़े होंगे मीन समाज में अग्रिम स्थान प्राप्ट कर सकेंगे सामाजिक कारियों में भाग लेने जाना होगा बुजूर्गों और मित्रों का सहयोग मिलेगा मित्र मंडल में नए मित्र जुडेंगे नौकरी व्योसाय में आय बृधी का योग है